कंबल के लिए पागल ने भिखारी को पीट पीट कर उतारा मौत के घाट। आसनसोल के bnr मोड़ स्थित ravindra bhawan के सामने एक पेड़ के नीचे कई महीनों से रह रहे एक भिखारी को एक पागल ने डंडे से पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी। ravindra bhawan में रात्रि के समय ड्यूटी पर तैनात सुरक्षा कर्मी बिरजू प्रसाद की अगर माने तो रात को करीब डेढ़ बजे एक पागल ravindra bhawan के सामने बने बस स्टॉप में लगे कांच पर पत्थर फेंक रहा था, जिसका उन्होंने विरोध किया और पागल को भगाने का प्रयास किया, पर पागल अपनी जिद पर अड़ा रहा और गुस्से में आकर सुरक्षा गार्ड बिरजू को डंडा लेकर दौड़ा दिया। बिरजू जान बचाकर भागा और ravindra bhawan में घुसकर दरवाजा लॉक कर दिया, जिसके बाद उन्होंने देखा कि उस पागल ने ravindra bhawan के सामने पेड़ के नीचे लाल रंग के कंबल ओढ़कर सो रहे भिखारी से उसकी कंबल छीनने की कोशिश की। जब भिखारी ने पागल का विरोध किया तब पागल गुस्से में आकर उस भिखारी को तब तक पीटता रहा जब तक भिखारी की मौत नहीं हो गई। वहीं भिखारी के चीखने और चिल्लाने की आवाज़ सुन मौके पर कुछ लोग मदद के लिए तो आए, पर उनके आने से पहले बहुत देर हो चुकी थी और पागल अपने हाथों में डंडा लेकर सबको दौड़ाने की बार-बार कोशिश करने लगा। लोगों ने जब पुलिस को घटना की जानकारी दी तब मौके पर पहुँची पुलिस भिखारी के लहू लुहान शव को अपने साथ आसनसोल जिला अस्पताल ले गई, जहाँ चिकित्सकों ने भिखारी को मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना को अंजाम देकर हत्यारा पागल खुलेआम भगत सिंह मोड़ से लेकर ravindra bhawan चौक पर भिखारी से छीना हुआ कंबल लेकर घूम रहा है। वहीं घटना के बाद लोगों में दहशत का माहौल है। लोगों को भय लग रहा है कि कहीं पागल उस भिखारी के तरह उन पर भी जानलेवा हमला ना कर दे। हम बताते चले कि इससे पहले एक और पागल ने भगत सिंह मोड़ स्थित एक सैलून वालों को पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी थी। साथ ही बीच बचाव करने गई पुलिस को भी उसने घायल कर दिया था। ऐसे में अब आसनसोल वासियों में सड़क पर घूम रहे पागलों को देख कुछ इस कदर भय का माहौल व्याप्त है, मानो सड़क पर पागल के भेष में मौत घूम रहा है, जो कब और किसको अपनी चपेट में ले ले यह कोई नहीं जानता।
यहाँ हुआ था कि रात को पौने एक बजे एक पागल आया था। आने के बाद हम लोग को जो ravindra bhawan को उल्टा तरफ बस स्टैंड है उसमें ग्लास फोड़ रहा था, तो उसको रोकने के बाद इधर आया, हमको दौड़ाया। दौड़ाने के बाद हम अंदर चला गए और उसका वो भिखारी सूता हुआ था, उसको माथा माथा में <coughs> माथा में मार के डेट कर मर।
पुलिस वुलिस आया था?
हाँ, पुलिस सुबह आया। सुबह आने के बाद बॉडी लेके चला।